दोस्तों, महाभारत का युद्ध पौराणिक युग में लड़ा गया एक ऐसा युद्ध था जो पांडवों और कौरवों के बीच में लड़ा गया। दोस्तों, एक ऐसा युद्ध था जिसमें लाखों की संख्या में, हजारों की संख्या में सैनिक वीरगति को प्राप्त हुए। दोस्तों, महाभारत का युद्ध पौराणिक युग में लड़ा गया सबसे बड़ा युद्ध था। दोस्तों, जिसके लाखों की संख्या में योद्धा वीरगति को प्राप्त हुए और इन योद्धाओं की पत्नियां विधवा हो गईं। दोस्तों, इस युद्ध की विभीषिका ने संपूर्ण भारतवर्ष को लगभग योद्धा विहीन कर दिया था। दोस्तों, कुरुक्षेत्र में भाग लेने वाले सभी योद्धा पुरुष थे, लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि युद्ध के बाद जो योद्धा वीरगति को प्राप्त हो गए उन सैनिकों की पत्नियों का बाद में क्या हुआ? तो आइए दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताते हैं कि महाभारत के युद्ध में जो योद्धा वीरगति को प्राप्त हो गए थे उनकी मृत्यु के बाद उनकी पत्नियों का क्या हुआ। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। दोस्तों, इस कथा का वर्णन जो महाभारत ग्रंथ है उसके आश्रमवासी पर्व के तैंतीसवें अध्याय में पढ़ने को मिलता है। दोस्तों, कथा के अनुसार महाभारत युद्ध के पश्चात पांडु के पुत्र युधिष्ठिर के हस्तिनापुर के नरेश के रूप में राज्याभिषेक हुआ। दोस्तों, उसके पश्चात पांचों पांडव राजकाज के साथ साथ अपने बड़े पिता धृतराष्ट्र और अपनी बड़ी माँ गांधारी और अपनी माता कुंती की दिन रात सेवा किया करते थे। दोस्तों, पांडवों की सेवा से धृतराष्ट्र और गांधारी अपने पुत्रों के शोक से मुक्त हो गए। दोस्तों, इस उन्होंने अपने बड़ी माँ और बड़े पिता की इतनी सेवा की कि वो अपने पुत्रों के शोक से का बाहर आ गए। दोस्तों, इसी क्रम के चलते पंद्रह वर्ष का समय निकल गया। तब एक दिन धृतराष्ट्र ने युधिष्ठिर से कहा, हे धर्मराज युधिष्ठिर, अब हम अपना बचा हुआ जीवन वन में बिताना चाहते हैं, इसलिए हमें जाने की आज्ञा दे दो। तो अपने बड़े पिता की बातों को सुनकर युधिष्ठिर बहुत ज़्यादा दुखी हो गए, परंतु विदुर के काफ़ी ज़्यादा समझाने पर उन्होंने धृतराष्ट्र सहित बड़ी माँ गांधारी और माता कुंती और विदुर को वन जाने की आज्ञा दे दी। दोस्तों, उसके अगले दिन जैसे धृतराष्ट्र, गांधारी, कुंती, विदुर और संजय सन्यासी का रूप धारण कर वन को प्रस्थान कर गए। दोस्तों, उनके जाने के पश्चात पांचों पांडव और हर समय अपनी प्रजा की सेवा में लगे रहते। दोस्तों, पांडवों की सेवा से हस्तिनापुर की प्रजा तो खुशहाल थी, लेकिन दोस्तों, महाभारत के युद्ध में जो विधवा हुई स्त्रियां थीं वो अपने पति के शोक में अक्सर रोया करती थीं।
पर इसका आभास अपने राजा को उन्होंने कभी नहीं होने दिया। दोस्तों, कुछ समय पश्चात एक दिन पांडवों में जो सबसे छोटे थे सहदेव, उनको अपनी माता कुंती से मिलने की इच्छा हुई। दोस्तों, सहदेव ने अपनी इच्छा अपने शेष चारों पांडवों भाइयों से जाकर कही। सहदेव की बातें सुनकर शेष तीन पांडव भीम, अर्जुन, नकुल और उनकी पत्नियों के मन में भी अपनी माता कुंती से मिलने की काफ़ी ज़्यादा इच्छा हुई। दोस्तों, ये देखकर हस्तिनापुर के जो नरेश युधिष्ठिर थे, उन्होंने वन जाने के लिए सारी तैयारियां करने का आदेश दे दिया और खुद भी तैयारियों में जुट गए। दोस्तों, अगले दिन पांचों पांडव द्रौपदी के साथ वन की ओर जाने के लिए तैयार हो गए। दोस्तों, ये सब देख जो हस्तिनापुर के निवासी थे वो भी उनके साथ चल पड़े। दोस्तों, उन लोगों में वो स्त्रियां भी थीं जिनके पति महाभारत के युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुए थे। दोस्तों, वो विधवा स्त्रियां भी उनके साथ चलने को तैयार हो चुकी। दोस्तों, वन पहुंचकर पांचों पांडव जब उस आश्रम में पहुंच गए जहां पर उनके पिता धृतराष्ट्र, बड़ी माँ गांधारी, माता कुंती और बाकी सभी लोग निवास कर रहे थे। दोस्तों, बाकी के हस्तिनापुर निवासी भी उसी आश्रम के आसपास निवास करने लगे। दोस्तों, कुछ दिनों के पश्चात एक दिन महर्षि वेदव्यास उस आश्रम में पांडवों से मिलने को आए। दोस्तों, परंतु वहाँ महर्षि वेदव्यास को देखा तो पांडव के सहित हस्तिनापुर के सभी निवासी भी युद्ध में मारे गए, अपने परिजनों की शोक में डूबे हुए हैं। दोस्तों, ये देखकर महर्षि वेदव्यास ने सभी से कहा कि आप लोग युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुए अपने परिजनों को याद मत करिए, वो सभी स्वर्ग या फिर दूसरे लोकों में सुखी जी पूर्वक जीवन निवास कर रहे हैं। वो सभी अपने अपने लोकों में काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न हैं। परंतु दोस्तों, जब महर्षि वेदव्यास के इन वचनों से भी उन लोगों का शोक दूर हुआ ही नहीं, तब महर्षि वेदव्यास ने सभी से कहा कि अगर आप लोगों को मेरे द्वारा कही गई बातों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा है तो आज रात में आप सभी को आपके परिजनों से मिलवाऊंगा। दोस्तों, ये बात सुनकर सभी पांडवों के सहित सभी स्त्रियों और सभी हस्तिनापुर निवासियों के चेहरे पे हल्की मुस्कान आ गई। दोस्तों, जिस आश्रम के आसपास वो सभी लोग निवास कर रहे थे वो गंगा नदी के तट पर स्थित था। दोस्तों, शाम को सूर्यास्त होने से पहले महर्षि वेदव्यास सभी को लेकर गंगा नदी के तट पर पहुँचे। फिर उन्होंने सूर्यास्त के बाद अपने तपोबल से जो महाभारत के युद्ध में मारे गए योद्धा थे उन सभी योद्धाओं का आह्वान किया। दोस्त दोस्तों, महर्षि के आह्वान से सभी योद्धा एक एक करके गंगा जल से बाहर निकलने लगे।
दोस्तों, अपने मृत परिजनों को अपने सामने खड़ा देखकर पांडव सहित हस्तिनापुर के सभी निवासी काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न हो गए। दोस्तों, फिर सभी ने अपने अपने परिजनों से बात की, तब जाकर उनको विश्वास हो गया कि जो उनके बंधु बांधव थे या फिर जो विधवा स्त्रियां थीं, उनके पति थे, वो मृत्युलोक के सभी कष्टों से मुक्ति पाकर अपने अपने लोकों में प्रसन्नतापूर्वक निवास कर रहे हैं। दोस्तों, उसके पश्चात सभी के मन में जो अपने परिजनों के लिए या विधवा स्त्रियों को अपने पति के लिए शोक व्याप्त था, वो समाप्त हो गया। दोस्तों, कुछ समय बाद जो युद्ध में मारे गए योद्धा थे, वो एक एक करके गंगा जल में डुबकी लगाकर अदृश्य होने लगे। दोस्तों, ये सब देखकर महर्षि वेदव्यास ने विधवा स्त्रियों से कहा कि जो स्त्रियां अपने पति के साथ उनके लोक जाना चाहती हैं, वो गंगा के इस पवित्र जल में अपना जीवन त्याग कर जा सकती हैं। दोस्तों, महर्षि वेदव्यास की इतना कहते ही सभी विधवा स्त्रियों ने गंगा के जल में डुबकी लगाकर अपने जीवन को त्याग दिया और दोस्तों सभी अपने अपने पति के साथ लोक को चली गईं। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों को आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। दोस्तों, अलग-अलग किताबों में अलग-अलग तरह से सारी कथाओं का वर्णन मिलता है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये वर्णन आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करने के साथ-साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thanks for watching.